नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comicslife में। शुरू करते हैं अनिल मोहन जी द्वारा लिखा गया devrajchauhanserie का एक और मज़ेदार उपन्यास एक रुपए की डकैती
पार्ट फाइव।
बंगला काफ़ी बड़ा था, कमरे बहुत थे। एक दिन में उसकी सफाई हो पाना संभव नहीं था। इसके लिए कम से कम छः सात दिन चाहिए थे। मीर सिंह बंगले पर भीड़ लगाने के पक्ष में नहीं था, इसलिए सिर्फ एक यानी कि चमन लाल ही बंगले की सफाई करता था। छः सात दिन में जब पूरी सफाई हो जाती तो वह पुनः शुरू से शुरू हो जाता था, लेकिन तब तक वहाँ धूल मिट्टी जमनी शुरू हो जाती थी। देवराज चौहान भी ऐसे ही कर रहा था। आज कमरों की सफाई की बारी थी। पहले वह चीज़ों से, फर्नीचर से, हर चीज़ से धूल झाड़ता, फिर कमरे को गीले कपड़े से अच्छी तरह साफ करता। करीब ग्यारह बजे मीर सिंह चावला के बेडरूम का नंबर आया। मीर सिंह कुर्सी पर बैठा न्यूज़पेपर पढ़ने में व्यस्त था जब देवराज चौहान ने भीतर प्रवेश किया। मीर सिंह ने प्रश्न भरी निगाहों से उसे देखा। मालिक, सफाई करनी है? देवराज चौहान के कहने पर मीर सिंह ने कमरे में इधर उधर निगाह मारी, फिर बोला, कर लो। कहने के पश्चात वह पुनः अखबार में व्यस्त हो गया। देवराज चौहान सफाई का सामान भीतर ले आया। सामान से धूल झाड़नी शुरू की। कई जगह सूखे कपड़े से रगड़कर कई चीजों को साफ करना पड़ा। मालिक, देवराज चौहान ने टोका, धूल उड़ेगी, आप अगर आधे घंटे के लिए कहीं और बैठ जाएं तो बहुत अच्छा रहेगा, मैं जल्दी काम खत्म कर दूंगा। मीर सिंह ने समझने वाले भाव में सिर हिलाया, फिर उठ खड़ा हुआ। कोई जल्दी नहीं है, आराम से सफाई करो। कहने के साथ ही मीर सिंह बाहर निकल गया। मीर सिंह चावला के बाहर निकलने पर देवराज चौहान ने मन ही मन चैन की सांस ली। कमरे का दरवाजा खुला था, उसे बंद नहीं किया जा सकता था। खामा खां का शक पैदा हो जाता। देवराज चौहान ने कमरे पर भरपूर निगाह मारी। बड़ा कमरा था, बेडरूम कम सिटिंग रूम था। एक तरफ बेहद खूबसूरत विशाल डबल बेड था और दूसरी तरफ टेबल और चार कुर्सियां। फर्श पर कालीन बिछा था और छत पर दो फानूस लटक रहे थे। बड़ा सा वार्डरोब दीवार में फिट था। एक तरफ किताबों की शेल्फ थी। टीवी और फ्रिज दीवार के साथ सटा रखा था। देवराज चौहान तिजोरी के बारे में सोचने लगा कि वह कहाँ हो सकती है। कोई ज़रूरी नहीं कि तिजोरी इसी कमरे में हो, लेकिन वानखेड़े के मुताबिक तिजोरी मीर सिंह के बेडरूम में थी। उस चोर ने यही कहा था जो पकड़ा गया था। देवराज चौहान ने एक निगाह खुले दरवाजे पर डाली जहां से कोई भी आ सकता था। फिर सावधानी से भरे कदम उठाता हुआ वार्डरोब की तरफ बढ़ा। हाथ में कपड़ा थाम रखा था कि अगर कोई ऊपर से आ जाए तो कम से कम उसे बहाना तो मार सके कि वह भीतर से सफाई कर रहा है।
मीर सिंह चावला कमरे से निकलने के बाद सीधा कंट्रोल रूम में पहुंचा, जहां वीडियो कैमरे द्वारा कैच किए जा रहे दृश्य दो टीवी स्क्रीनों पर आ रहे थे। दोनों टीवी के सामने बैठे सिक्योरिटी के आदमियों की नज़र टीवी स्क्रीन पर थी कि मीर सिंह को देखते ही फौरन खड़े हो गए। उन दोनों के कुछ कहने से पहले ही मीर सिंह कह उठा, दोनों बाहर जाओ और जब तक मैं न कहूँ भीतर नहीं आना। दोनों फौरन बाहर निकल गए। मीर सिंह ने दरवाज़ा बंद किया और कुर्सी पर बैठते हुए छोटे से बोर्ड के बटन दबाने लगा। निगाहें स्क्रीन पर टिकी थी। कुछ ही क्षणों में एक टीवी स्क्रीन पर उसके बेडरूम का दृश्य नजर आया। देवराज चौहान भी, जिसने उसे देखते ही देखते वार्डरोब के दोनों पल्ले खोले थे। मीर सिंह चावला के होठों के बीच जहरीली मुस्कान थिरक उठी। आंखों में वहशी चमक लिए स्क्रीन पर नजर आ रहे देवराज चौहान को देखता रहा, जो वार्डरोब के भीतर से कपड़े आगे पीछे करके यह देखने की चेष्टा कर रहा था कि वहां कोई गुप्त जगह तो नहीं, तिजोरी को वहां तो नहीं छिपा रखा। वार्डरोब के भीतर की पलाई को वह ठक ठका कर भी देख रहा था कि अगर भीतर जगह खाली हो तो वहां तिजोरी हो तो मालूम हो जाए। इसके साथ साथ उसकी नजरें बार बार दरवाजे की तरफ फिर जाती कि कोई वहां से देख न रहा हो। देवराज चौहान पाँच छः मिनट वार्डरोब में व्यस्त रहा। जब उसे विश्वास हो गया कि वार्डरोब वास्तव में वार्डरोब ही है, इसमें छिपी तिजोरी नहीं हो सकती, तो वह वार्डरोब से हटा। भीतर के कपड़ों को पहले की तरह ही यथास्थान रखा। सब कुछ ठीक ठाक करके वह सफाई में जुट गया। अब उसकी निगाह किताबों की शेल्फ की तरफ जा रही थी। उसके अलावा कमरे में और कोई जगह नहीं थी कि जहां तिजोरी रखी जा सकती हो, लेकिन इस वक्त शेल्फ को छेड़ना ठीक नहीं था, कोई भी आ सकता था। मीर सिंह ने जब देखा कि अब देवराज चौहान का इरादा कमरे में कहीं और छानबीन करने का नहीं है, तो उसने टीवी स्क्रीन से अपने बेडरूम का दृश्य हटाया और उठकर बाहर आ गया। चेहरे पर खतरनाक मुस्कान नाच रही थी। लंच के वक्त देवराज चौहान पिछवाड़े बने क्वार्टर में पहुंचा कि तभी पीछे पीछे धन्नो आ गई और अपनी आदत के मुताबिक गले में लिपटी चुन्नी को हाथ में पकड़कर लहराते हुए बोली, क्या हाल है रे, आज तो तू सुबह से दिखा ही नहीं। काम कर रहा था, ज्यादा सफाई मत किया कर, धन्नो को भी देख लिया कर, धन्नो ने चंचल स्वर में कहा। देवराज चौहान की निगाह धन्नो पर टिकी। मस्तिष्क में सिर्फ यही बात थी कि धन्नो का इस तरह पीछे पड़ना कभी भी डकैती के लिए खतरनाक साबित हो सकता था, लेकिन सख्त शब्दों में धन्नो को झाड़कर अपना पीछा भी नहीं छुड़ा सकता था। वह खुद नहीं जानता था कि आने वाला वक्त कैसा होगा और उसे कब किसकी जरूरत पड़ जाए। मैं कैसी लग रही हूँ? धन्नो हाथ में थाम रखी चुन्नी का पल्ला हिलाते हुए बोली। बहुत अच्छी। देवराज चौहान का स्वर भावहीन था। कभी मेरे जैसी देखी है?
देवराज चौहान ने बीड़ी सुलगाई कि धन्नो कह उठी, तेरे को धन्नो ने मना किया था कि बीड़ी मत पिया कर, यहीं बैठा रहे, धन्नो अभी आती है। कहने के साथ ही धन्नो बाहर निकल गई। देवराज चौहान आगे बढ़कर कुर्सी पर बैठ गया। दूसरे ही पल धन्नो ने भीतर प्रवेश किया। वह अपने क्वार्टर का फेरा लगाकर आई थी और हाथ में सिगरेट का वह पैकेट था जो मोहनलाल ने रात को बनवारी को दिया था। ले, धन्नो के साथ रहेगा तो ऐसे ही ऐश करेगा, कीमती सिगरेट है, तूने पहले कभी पी भी नहीं होगी। कहते हुए धन्नो ने उसके हाथ में पैकेट रखा। तू सुट्टा मार, तब तक तेरे लिए धन्नो खाना लेकर आती है। आज शाही पनीर बनाया है, धन्नो का शाही पनीर खाकर देख, तब पता चलेगा कि पनीर कई तरह का होता है। धन्नो का नहीं, धन्नो का बनाया शाही पनीर। धन्नो ने मुंह बनाकर कहा और बाहर निकल गई। देवराज चौहान के होठों से गहरी सांस निकली। पैकेट को उसने चारपाई की तरफ उछाल दिया। धन्नो को संभाल कर चलना होगा। देवराज चौहान धन्नो की नज़रों को पहचान रहा था। ऐसे में धन्नो के साथ बहुत सोच समझकर पेश आना चाहिए। दूसरी तरफ मोहनलाल था जो धन्नो की वजह से उससे खार खा रहा था। कुछ ही देर में धन्नो खाना ले आई। ले खाना खा, पनीर पूरा खा जा, छोड़ा तो मैं नाराज हो जाऊंगी, धन्नो अधिकार भरे स्वर में बोली। देवराज चौहान ने सहमति से सिर हिलाया। बर्तन रही रहने दिया कर, कन्हैया से कह रखा है कि तेरे क्वार्टर से बर्तन भी उठा लेगा और सफाई भी कर देगा। फिक्र मत कर, धन्नो तेरा पूरा ख्याल रखेगी। कहते हुए धन्नो अदा के साथ मुस्कुराई। क्यों रे, तू भी धन्नो का ख्याल रखेगा क्या? म- मैं? देवराज चौहान को समझ ना आया कि क्या कहे। शर्म लगती है तेरे को मेरे से बात करने में, तभी चुप रहता है। नया नया शहर आया ना गांव से, शहर की हवा नहीं लगी, हवा लगते ही बिना पंख के उड़ने लगेगा। चलती हूँ, मालिक को खाना देना है। डेढ़ बजे तक उन्हें हर खाल में खाना मिल जाना चाहिए। शाम को मिलेगी धन्नो तेरे को। कहने के साथ ही पलटते हुए धन्नो बाहर निकलती चली गई। देवराज चौहान को लगा जैसे जान छूटी हो। उसने खाने पर निगाह मारी। शाही पनीर की मात्रा इतनी ज़्यादा थी कि उसे कम से कम तीन आदमी खा सकते थे। शाम के पाँच बज रहे थे। देवराज चौहान अपना काम छोड़कर क्वार्टर में जाने की सोच रहा था कि तभी उसके कानों में अजीत मलिक की आवाज़ पड़ी। धन्नो, आज मालिक के लिए खाना मत बनाना। क्यों बाबूजी? धन्नो की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। देवराज चौहान ने गर्दन घुमाकर देखा। सामने पहली मंजिल की रेलिंग थी। यकीनन दोनों रेलिंग के नीचे ड्राइंग हॉल में बातें चल रहे थे और वह सिर्फ बारह फीट की ऊंचाई पर था। मीर साहब को आज कॉकटेल पार्टी पर जाना है, खाना खाकर ही लौटेंगे, देर हो जाएगी। इसके साथ ही देवराज चौहान के कानों में जूतों की आवाज़ पड़ी। यकीनन मलिक आगे बढ़ गया था।
देवराज चौहान चेहरा नीचे झुकाए गीला कपड़ा फर्श पर रगड़ रहा था। उसकी आंखों में खतरनाक चमक आ गई। रात को मीर सिंह चावला बंगले पर नहीं रहेगा, इससे बढ़िया मौका उसे नहीं मिल सकता था। जबड़ों में हल्का सा कसाव आ गया था। तभी उसके कानों में जूतों की आवाज़ पड़ी। देवराज चौहान का चेहरा सामान्य हो गया। वहां भोलापन लौट आया। उसने सिर उठाकर देखा, अजीत मलिक ऊपर की मंजिल पर आ गया था। वह उसके पास आकर ठिठका। कल सब कमरों की ऑयल पेंटिंग साफ करना, कईयों पर पड़ी धूल चमक रही है। जी बाबूजी, खुद भी देख लिया करो कि कहाँ कहाँ सफाई करनी है। ना समझ आए तो पूछ लिया करो। मालिक को गंदगी धूल बिल्कुल पसंद नहीं। वह नाराज हो गए तो तुम्हारी खैर नहीं। मैं ध्यान रखूंगा बाबूजी, देवराज चौहान ने भोलेपन से सिर हिलाकर कहा। अजीत मलिक अपने अंदाज में आगे बढ़ गया। देवराज चौहान पुनः अपने काम में लग गया। चेहरा सपाट था। चेहरे पर किसी तरह का भाव लाकर वह नहीं चाहता था कि वीडियो कैमरे कैच कर ले। अब तक वह कई जगह छिपे वीडियो कैमरे देख चुका था। अधिकतर दीवारों के बीच इस तरह फिट थे कि उनका लेंस ही नजर आता था और लेंस के दायरे में आने वाले की हरकतें नोट हो जाती थी। क्वार्टर में जाकर देवराज चौहान ने नहा धोकर कपड़े बदले और धन्नों के दिए पैकेट को लेकर क्वार्टर के दरवाजे पर बैठते हुए सिगरेट सुलगाकर कश लेने लगा। सिगरेट भी वह ऐसे पी रहा था जैसे नौकर पीते हैं। हुलिया तो उसका वैसे ही नौकरों जैसा नजर आ रहा था। देवराज चौहान की छिपी निगाहें वहां फैले गनमैनों पर फिर रही थी। लगभग बारह गनमैन थे जो फिरकने की भांति बंगले के गिर्द चक्कर लगाए जा रहे थे। चार मेन गेट पर खड़े थे। उन्हें देखते हुए देवराज चौहान सोच रहा था कि आज रात मीर सिंह पार्टी में जा रहा है, उसका कमरा खाली रहेगा और उसकी गैर मौजूदगी में सिक्योरिटी भी इतनी सतर्क नहीं रहेगी। बाहर जाते समय कुछ सिक्योरिटी वाले मीर सिंह के साथ भी जाएंगे, यानी कि रात को मीर सिंह के बेडरूम में जाकर तिजोरी आसानी से तलाश की जा सकती है। अलबत्ता हर कदम पर उसे सावधानी इस्तेमाल करनी पड़ेगी। क्वार्टर के दरवाजे की चौखट पर बैठे देवराज चौहान की निगाहें हर तरफ घूम रही थी। वह जानता था कि रात के ठीक नौ बजे दूसरे गनमैन आकर इन गनमैनों की जगह ले लेंगे और यह वाले फिर सुबह नौ बजे आकर अपनी ड्यूटी संभालेंगे। गनमैनों के रहने के लिए बंगले के भीतर तीन कमरे थे। रेस्ट के दौरान वह वहीं बैठते उठते और नींद लेते थे, जो कि खतरनाक बात थी। गड़बड़ होने की स्थिति में वे सब इकट्ठे हो सकते थे। हर कदम फूंक फूंक कर रखना होगा। तभी सामने से मोहनलाल आता दिखाई दिया। क्या हाल है उस्ताद? करीब आते ही मोहन दादाई अंदाज में बोला, मजे में हो? देवराज चौहान ने हौले से सिर हिलाया।
मोहन आगे बढ़ने को हुआ कि ठिठक गया। उसकी निगाह देवराज चौहान के हाथ में पकड़े सिगरेट के पैकेट पर जा अटकी। यह पैकेट तुमने कहाँ से लिया? मोहन ने आंखें सिकोड़कर पूछा। धन्नो ने दिया है, देवराज चौहान ने शांत स्वर में कहा। क्या? मोहन की आंखें फैल गई। देवराज चौहान उसे देखता रहा। मोहन ने दांत किटकिटाए, पीसे, फिर चेहरे को सामान्य करने की चेष्टा की। पी बेटा, सिगरेट पी, ऐश कर, धन्नो ने दिया है, हराम का माल है। बेवकूफ़ तो मैं हूँ जो उसके बाप बनवारी को दिए जा रहा हूँ, दिए जा रहा हूँ सिगरेट। भुन भुनाते हुए मोहन आगे बढ़ गया और देखते ही देखते बनवारी के क्वार्टर में प्रवेश कर गया। देवराज चौहान ने मुस्कुराकर अजीब से अंदाज में सिर को झटका दिया। बनवारी लाल आराम से बैठा बीड़ी की कश ले रहा था। मोहन को देखकर मुस्कुराया। आ मोहन बेटे, बैठ। बनवारी, मोहन उखड़े स्वर में बोला, मैंने तुझे कल सिगरेट का पैकेट दिया था। हाँ, वापस लेना है क्या? कहाँ है वह पैकेट? मोहन ने पूर्वता लहजे में कहा। होगा यहीं कहीं, मैंने ढूंढा था लेकिन मिला नहीं। मिलेगा कैसे बनवारी? मोहन हाथ नचाकर बोला। पैकेट तो धन्नो ने चमन लाल की बहन के लड़के को दे दिया। गलत मत बोल, धन्नो ऐसा नहीं कर सकती। किया है। किया है? हाँ, वह पैकेट मैं अभी उसके हाथ में देखकर आ रहा हूँ। पूछने पर वह बोला कि पैकेट उसे धन्नो ने दिया है। मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ? अच्छा, बनवारी हैरानी से आंखें फैलाकर बोला, धन्नो सिगरेट का पैकेट उसे दे आई है? हाँ, वह मजे से सिगरेट पी रहा है। मेरा तो खून जल रहा है बनवारी। मैं तू फिक्र नहीं कर, मैं सब ठीक कर दूंगा। धन्नो आजकल कुछ ज़्यादा ही उड़ने लगी है। एक तो ठोक भी देना धन्नो को, मोहन ने समझाने वाले भाव में कहा। तभी वह, तू फिक्र मत कर, सीधा कर दूंगा धन्नो को। और कहना मोहन का ख्याल रखा करे, मैं सब देख लूंगा। तू कहीं जा रहा है क्या? हाँ, आज मालिक ने कॉकटेल पार्टी और डिनर पर जाना है, आधी रात के बाद ही लौटना होगा। तूने तो आज अंग्रेजी देने को कहा था। ओह, मैं तो भूल ही गया। कहने के साथ ही मोहन ने कमीज उठाकर पैंट में फंसा रखी बोतल निकाली और बनवारी को थमा दी। बहुत महंगी है। बनवारी की आंखें चमक उठी। कौन सा ब्रांड है? बनवारी बोतल पर हाथ फेरते हुए बोला, घोड़े वाला। घोड़े वाला? बनवारी ने उसे देखा। हाँ, इसके अंदर जाते ही इंसान घोड़े की तरह दौड़ने लगता है, फिर रुकने का नाम नहीं लेता। बढ़िया है, मुझे यही चाहिए थी। बनवारी ने दांत दिखाए। मैं चलता हूँ, कहीं मालिक बाहर ना आ गए हों। धन्नों को समझा देना। चिंता मत कर, मैं सब ठीक कर लूँगा। अब तो सुबह ही मुलाकात होगी, रात को जाने कब वापसी होगी। विदा लेने वाले अंदाज में मोहन ने कहा और बाहर निकल गया।
मलिक, मीर सिंह चावला टाई की नॉट ठीक करते हुए बोला, मुझे गया पाकर आज रात देवराज चौहान हर हाल में मेरे बेडरूम में तिजोरी तलाश करने आएगा। जी, अजीत मलिक सतर्क था। मैं अपने साथ पांच गनमैन ले जाऊंगा, बाकी के साथ यहीं रहेंगे, तुम भी यहीं रहोगे। गनमैनों को इस तरह खड़े करना कि देवराज चौहान को मेरे बेडरूम तक पहुंचने में खास दिक्कत ना आए। मलिक ने सहमति भरे भाव में सिर हिलाया। तिजोरी से कनेक्टेड अलार्म बंद कर देना। मैं देवराज चौहान को पूरी छूट देना चाहता हूँ। टाई की नॉट ठीक करने के पश्चात मीर सिंह चावला मलिक की तरफ पलटा। मीर सिंह के चेहरे पर कहर भरे भाव नाच रहे थे। होठों के बीच क्रूरता से भरी मुस्कान फंसी थी। Yes sir. और तुम कंट्रोल रूम में रहोगे। मेरे बेडरूम में देवराज चौहान क्या कर रहा है टीवी पर देखते रहोगे। वह जो भी करे तुम्हें सिर्फ देखना है, सिर्फ देखना। किसी भी हालत में सामने नहीं आना। उसे इस बात का एहसास नहीं होने देना है कि हम उसकी हरकतों से वाकिफ हैं, उस पर नजर रख रहे हैं। यह बात उसने महसूस कर ली तो खेल का मजा जाता रहेगा। मेरी तरफ से कोई गलती नहीं होगी सर। गुड, मीर सिंह चावला कहर भरे स्वर में कह उठा। देवराज चौहान ने बहुत हिम्मत का काम किया जो मीर सिंह के यहाँ वेश बदल कर डकैती करने आ गया। और मुझे देवराज चौहान को हर हाल में समझाना है कि लोग यूं ही मीर सिंह से खौफ नहीं खाते। आप ठीक कह रहे हैं सर। देवराज चौहान को उसकी इस हरकत के बदले मौत ही मिलेगी, लेकिन मौत देने का अंदाज अलग होगा, मेरा अपना होगा। गनमैनों से कह देना कि अगर वह बाहर जाने की चेष्टा करे तो उसे बाहर नहीं जाने दिया जाए। यस सर, अजीत मलिक ने कहा। फिर बोला, अगर वह तिजोरी तलाश करके उसे खोल ले तो? मीर सिंह के चेहरे पर खतरनाक भाव नाच उठे। उस तिजोरी को कोई नहीं खोल सकता, इस बारे में निश्चिंत रहो। मीर सिंह चावला की आवाज में विश्वास का भाव था। देवराज चौहान तिजोरी तलाश करके उसे चूमेगा, चाटेगा, जी भरकर प्यार करेगा, लेकिन उसे खोलकर भीतर मौजूद एक रुपए का सिक्का नहीं हासिल कर सकता। मैं जा रहा हूँ, तुम्हें जैसे कहा है वैसा ही करना। जी। मीर सिंह कमरे से बाहर निकला। अजीत मलिक उसके साथ था। देवराज चौहान सिगरेट का पैकेट उंगली से ठकठकाता हुआ क्वार्टर के दरवाजे की चौखट पर ही बैठा था। बदन पर वही घिसे पुराने कपड़े थे जिन्हें पहनकर वह पहली बार यहाँ आया था। सिर के छोटे छोटे बाल, थोड़ी सी शेव पड़ी हुई थी। पूरे तौर पर वह नौकर लग रहा था। आज रात मीर सिंह चावला पार्टी पर जा रहा था। स्पष्ट था कि आधी रात से पहले वापस नहीं लौटने वाला और उसके लिए इतना वक्त बहुत था। इस दौरान वह आसानी से कमरे में छिपी तिजोरी को तलाश कर सकता था। रात को काम करने में ज़्यादा खतरा नहीं होगा। किसी के एकाएक ऊपर से आ टपकने का खतरा न के बराबर होगा।
तभी बंगले की तरफ से धन्नो आती दिखाई दी। बंगले और क्वार्टरों के बीच सौ गज का फासला था। काफी खुली जगह थी जहां अक्सर गनमैन टहलते नजर आ जाते थे। धन्नो पास आ पहुंचकर अदा के साथ मुस्कुराई। क्या हाल है रे, सिगरेट पीकर मजा आया ना? बहुत। देवराज चौहान के होठों पर मुस्कान उभरी। बीड़ी मत पिया कर, धन्नो तेरे को पूरी ऐश कराएगी। बोल, और क्या चाहिए तुझे? अभी तो कुछ नहीं, जब जरूरत हो कह देना, शर्माना मत। धन्नो किसी किसी पर मेहरबान होती है और तेरे पर तो शुरू से ही मेहरबान है। आज हम बातें करेंगे। क्यों, आज क्या है? आज मालिक बाहर जा रहे हैं, आधी रात के बाद लौटेंगे। खाना नौकर बनाएंगे, धन्नो की छुट्टी। धन्नो हाथ में चुन्नी पकड़कर हिलाती हुई बोली, मुझसे बातें करेगा ना? देवराज चौहान ने सहमति में सिर हिला दिया। तू बहुत अच्छा है रे धन्नो, जरा बापू से मिलाए, फिर आती है तेरे पास। कहने के साथ ही धन्नो मस्ती भरे अंदाज में आगे बढ़ी और अपने क्वार्टर के खुले दरवाजे में प्रवेश कर गई। बनवारी लाल अंग्रेजी की बोतल पर प्यार से हाथ फेरे जा रहा था। क्या हो रहा है बापू? देख नहीं रही, अंग्रेजी है मेरे हाथ में, घोड़े वाली। बापू, धन्नो मुंह बनाकर बोली, अब पीने मत बैठ जाना। आज तूने पाल से मेरी शादी की बात याद है बेटी, मुझे सब याद है। इतना दिमाग कमजोर नहीं कि भूल जाऊंगा। बनवारी हाथ में पकड़ी बोतल को थपथपा कर उठाए उठा। यह घोड़े वाली अंग्रेजी सुरेंद्र पाल के साथ बैठकर ही खाली करूंगा। दूसरे पैग में बात छेड़ूंगा और तीसरे चौथे में आकर पट जाएगा। सब अंग्रेजी का कमाल है। बापू, अगर तूने उसको शादी के लिए तैयार नहीं किया तो धन्नो कुंवारी रह जाएगी। हाँ, चिंता मत कर बेटी, तेरी शादी पाल से ही करवा कर रहूंगा। मेरे पास कई रास्ते हैं। बनवारी लाल ने हाथ में पकड़ी बोतल हिलाकर कहा, मैं माली जरूर हूँ, लेकिन मेरे में दिमाग कम नहीं है। पाल को मैं किसी भी कीमत पर हाथ से नहीं निकलने दूंगा। वह धन्नो के साथ शादी के लिए राजी न हुआ तो? धन्नो मुंह बनाकर बोली। ना हुआ तो किसी दिन मौका लगा के घोड़े वाली अंग्रेजी की नई बोतल उसे पिला दूंगा और यहीं बाहर मंडप सजाकर फेरे करवा दूंगा। मालिक को आशीर्वाद देने के लिए बुला लूंगा। कह दूंगा कि शादी की खुशी में पूरी बोतल चढ़ा ली है, इसलिए बेचारी धन्नो को ही फेरे लगाते वक्त पाल को संभालना पड़ रहा है। फिर देखूंगा पाल कैसे बचता है। बापू, कुछ भी करो लेकिन करो, धन्नो की शादी पाल के साथ होनी चाहिए। सब ठीक हो जाएगा। सुना है आज मालिक बाहर जा रहे हैं? हाँ, जा देख, जब बाहर चले जाएं तो बता देना, फिर पाल के साथ बैठूंगा घोड़े वाली लेकर। धन्नो सिर हिलाती हुई बाहर निकल गई।
देवराज चौहान चारपाई पर लेटा आराम कर रहा था। इस समय आठ बज रहे थे। उसका इरादा ग्यारह के बाद हरकत में आने का था। तब तक नौकर खाना खाकर सो जाएंगे और मीर सिंह की गैर मौजूदगी के कारण गनमैन भी लापरवाह होंगे। कुछ देर पहले धन्नो कह गई थी कि खाना नौ बजे मिलेगा। तभी क्वार्टर के खुले दरवाजे पर आहट हुई। देवराज चौहान ने गर्दन घुमाकर देखा कि बनवारी हाथ में बोतल और दो गिलास पकड़े भीतर आ रहा है। देवराज चौहान जानता था कि यह धन्नो का बाप है जो कि माली का काम करता है। क्या हाल है बेटे पाल? बनवारी ने बेहद प्यार भरे स्वर में पूछा। अच्छा हूँ, देवराज चौहान शांत स्वर में कहते हुए उठकर बैठ गया। बनवारी नीचे फर्श पर बैठता हुआ बोला, आ नीचे बैठ मेरे साथ, दोनों बातें करेंगे घोड़े वाली लेकर। देवराज चौहान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान उभरी। वह खामोशी से नीचे आ बैठा। इस समय वह नौकर था और नौकरों के साथ मिलकर रहना उसकी मजबूरी थी। बनवारी दांत निकालकर मुस्कुराया। कितना अच्छा है तू, आज तू भर गिलास। बनवारी ने बोतल गिलास उसकी तरफ सरकाई। मैं नहीं पीता चाचा। बनवारी खी खी करके हंसा। खानदानी बच्चा है ना, इसलिए बड़ों के सामने पीने में शर्म आती है। खैर फिक्र मत कर, मुझे अपना दोस्त समझ, खाने पीने में क्या शर्माना। डाल, दोनों गिलासों में डाल। बहुत प्यारा बच्चा है, लेबल देख ले, अंग्रेजी है, घोड़े वाली, खास तौर से तेरे लिए लाया हूँ, डाल डाल। इस समय बनवारी लाल की बात माननी मजबूरी थी। इन हालात में वह किसी से भी बिगाड़ना नहीं चाहता था। देवराज चौहान ने गिलासों में विस्की डाली, कमरे में मौजूद मटके में से पानी डाला और फिर नीचे बनवारी के सामने बैठ गया। उठा ले, बनवारी अपना गिलास उठाते हुए बोला। चढ़ा ले, कहने के साथ ही उसने अपना गिलास उठाया और एक ही सांस में खाली कर दिया। देवराज चौहान होठों पर हल्की मुस्कान लिए बनवारी को देखे जा रहा था। अरे तेरा गिलास तो वैसे का वैसा ही पड़ा है, उठा, पी, खत्म कर, नया भरते हैं। देवराज चौहान ने बोतल उठाई और बनवारी के गिलास में ठीक ठाक विस्की डाली और लोटे को घड़े के पानी से भरकर गिलास में पानी डाला। वाह, पैग बनाना तो कोई तुझसे सीखे, बड़ों की इज्जत करना जानता है तू, वरना आजकल के लड़के तो अपने में ज़्यादा डालते हैं और दूसरों के गिलासों में कम। उठा उठा, पी, खत्म कर, नया भरते हैं, जल्दी कर जल्दी। कहने के साथ ही बनवारी ने आधे से ज़्यादा गिलास खाली करके नीचे रखा। फिर देवराज चौहान के गिलास को देखकर बोला, तूने तो पिया ही नहीं, उठा ले, शर्मा मत, मैं अभी आया। बनवारी लाल उठता हुआ बोला, हल्दीराम भुजिया का नया पैकेट पड़ा था, लाना भूल गया, उसे ले आऊं। कहने के साथ ही बनवारी बाहर निकल गया। देवराज चौहान ने अपना गिलास उठाया और विस्की बनवारी के गिलास में डाल दी।
कुछ ही पलों में बनवारी ने भीतर प्रवेश किया। उसका गिलास खाली पाकर मुस्कुराया। मेरे पीठ पीछे एकदम खत्म कर दिया। खैर कोई बात नहीं, ले हल्दीराम की भुजिया खा। कहने के साथ ही बनवारी ने भुजिया का पैकेट देवराज चौहान को थमाया और खुद नीचे बैठते हुए अपना गिलास उठाया और होठों में लगाकर एक ही सांस में खत्म कर दिया। देवराज चौहान ने भुजिया का पैकेट खोलकर बनवारी के सामने रख दिया। बनवारी अब ठीक ठाक नशे में आता लग रहा था। वाह, यह घोड़े वाली भी कमाल की है, अंदर गई नहीं कि पीने वाला खुद को घोड़े पर बैठा महसूस करता है। क्यों पाल, तेरे को भी ऐसा हो रहा है? हाँ, देवराज चौहान ने शांत स्वर में कहा। बनवारी ने मुट्ठी भर भुजिया लिफाफे से निकालकर मुंह में डाल ली। पाल बेटे, बनवारी की आवाज़ नशे जैसी हो रही थी, मैं तेरे से खास बात करने आया था। क्या? वह मेरी बेटी है ना, धन्नो? हाँ, उसे कोई लड़का पसंद नहीं आता। मैं चाहता हूँ तेरे साथ उसकी शादी हो जाए। मेरे साथ? देवराज चौहान मुस्कुराया। हाँ, वह तेरे को पसंद करती है, उसी ने मुझे बात करने भेजा है। तुम्हारा गिलास खाली हो गया, देवराज चौहान ने कहते हुए बोतल उठाई और कम से कम आधा गिलास विस्की से भर दिया। फिर लोटे से गिलास में पानी डाल दिया। भला हो तेरा, कितने अच्छे अच्छे पैक बना रहा है। बनवारी लाल ने गिलास उठाया। तू भी अपना भर ले, अकेले में मजा नहीं आता। भर भर जल्दी। कहने के साथ ही बनवारी ने गिलास होठों से लगाया और आधा खाली करके नीचे रख दिया। देवराज चौहान ने बोतल पर निगाह मारी जो कि आधी हो रही थी। अब बनवारी ठीक ठाक नशे में लग रहा था। उसने आंखें मिचमिचाकर देवराज चौहान को देखा। तूने गिलास खाली कर दिया? हाँ, देवराज चौहान ने अपना खाली गिलास उठाकर उसे दिखाया। ठीक ठीक, अच्छा बच्चा, तो मैं धन्नो की शादी की बात कर, गिलास तो खाली कर दो, देवराज चौहान ने उसे टोका। बनवारी ने फौरन झूमते हुए अपने गिलास को देखा। अरे खाली नहीं हुआ, मैं तो खाली समझ रहा था। कहने के साथ ही बनवारी ने गिलास उठाया और एक ही सांस में बाकी का गिलास खाली कर दिया। देवराज चौहान ने भुजिया का लिफाफा आगे किया तो बनवारी ने लिफाफा पकड़कर आधा खाली कर दिया। आधी बोतल पी लेने के बाद वह खासा नशे में लग रहा था। प, पा, प, पाल बेटे, मैं क्या कह रहा था? बता रहे थे कि यह घोड़े वाली है। देवराज चौहान के चेहरे पर अजीब सी मुस्कान उभर पड़ी थी। उसने बोतल उठाकर बनवारी के गिलास में विस्की फिर पानी डाला। हाँ, तो यह घोड़े वाली है। इसे पीने के बाद लगता है घोड़े की सवारी की जा रही हो और आसमान में उड़ रहा हो, बहुत तेज आंधी तूफान की तरह। और देवराज चौहान ने गिलास उठाकर बनवारी के हाथ में थमा दिया।
यह साला अभी बचा हुआ है। किसी प्रकार बनवारी ने हाथ में पकड़े गिलास को देखा, फिर उसे होठों से लगाकर एकदम पी गया। देवराज चौहान समझ गया कि अब बनवारी किसी काम का नहीं रहा, इतनी पी चुका है कि अब इसे सिर्फ बिस्तर चाहिए, नींद चाहिए। चलो मैं तुम्हें तुम्हारे क्वार्टर तक छोड़ दूं। देवराज चौहान उठकर बनवारी की बाजू पकड़ता हुआ बोला, अभी? लेकिन बोतल तो खाली नहीं हुई। यह देवराज चौहान बोतल पर ढक्कन लगाकर उसके हाथ में थमाता हुआ बोला, संभालो इसे, कल पी लेना, चलो अपने क्वार्टर में चलो। बनवारी उठते हुए लहराया कि देवराज चौहान ने उसे फौरन थाम लिया। बनवारी को सहारा देकर देवराज चौहान उसको उसके क्वार्टर में ले गया, जहां वह बेड पर जा गिरा। नशे से भरी बड़बड़ाहट में घोड़े वाली को पुकार रहा था, जबकि घोड़े वाली आधी खाली होकर उसके बगल में ही पड़ी थी। धन्नो देवराज चौहान के क्वार्टर में प्रवेश हुई कि ठिठक गई। हाथ में खाने का थाल था, फर्श पर भुजिया बिखरी पड़ी थी, दो खाली गिलास पड़े थे और देवराज चौहान उल्टे सीधे ढंग से चारपाई पर लुढ़का पड़ा था। लगता है बापू ने खूब जमकर तेरी सेवा की रे, तू तो होश ही खो बैठा। आगे बढ़कर धन्नो उसे हिलाती हुई बोली, उठ रे, धन्नो तेरे वास्ते खाना लाई है। परंतु देवराज चौहान तो ऐसे औंधा पड़ा था जैसे पूरी बोतल चढ़ा ली हो। क्यों रे, धन्नो से शादी की खुशी में घोड़े वाली सारी पी गया है रे। यह भी होश नहीं रहा कि अभी धन्नो खाना लेकर आएगी तो तेरे से बातें करेगी। अपने आप से बातें करती धन्नो ने खाने का थाल एक तरफ रखा। होश आए तो खा लेना, धन्नो तो चली, तेरे को खाना ही खिलाती रहेगी, सोना नहीं है क्या धन्नो को? कहने के साथ ही धन्नो बाहर निकली और क्वार्टर के खुले दरवाजे को भिड़ा दिया। देवराज चौहान के शरीर में हरकत हुई और उठ बैठा। धन्नो के सामने ऐसा करना जरूरी था, नहीं तो जाने कब तक उससे चिपकी रहती, जबकि आज रात उसे पूरी तरह फुर्सत चाहिए थी। रात के ग्यारह बज रहे थे। देवराज चौहान ने अपने क्वार्टर की लाइट बंद कर दी थी। खाना खा चुका था। उंगलियों के बीच सुलगती सिगरेट थी, जिससे रह रहकर कश ले रहा था। सिगरेट समाप्त करके उसने फर्श पर फेंकी और उठ खड़ा हुआ। निशब्द आगे बढ़ा और थोड़ा सा दरवाजा खोलकर झिर्री में से बाहर देखा। गहरे अंधेरे में बल्ब और ट्यूबलाइट्स की रोशनी थी। उस रोशनी में इक्का दुक्का गनमैन नजर आ जाता था। आज मीर सिंह चावला बाहर गया था और साथ में गनमैनों को भी ले गया था, इसलिए पहरे पर कम गनमैन थे। कई मिनट तक देवराज चौहान झिर्री में से झांकता रहा। इतनी देर में सिर्फ एक बार ही दो गनमैनों ने एक दूसरे को पार किया था। स्पष्ट था कि बंगले पर मीर सिंह चावला की गैर मौजूदगी के कारण गनमैन कुछ लापरवाह से थे, वरना कल जब रात को जरा सा दरवाजा खोले गनमैनों की हरकतों पर निगाह रख रहा था तो इतनी देर में तीन बार उन्होंने एक दूसरे को पार किया था। देवराज चौहान देखता रहा।
फिर वह वक्त भी आया जब दोनों ने एक दूसरे को क्रॉस किया और आगे बढ़ते गए। उनके कुछ आगे जाते ही देवराज चौहान दरवाजे का एक पल्ला खोलकर बाहर निकला और दरवाज़ा बंद करके आसपास ऊपर देखा, कोई हलचल नहीं थी। सब नौकर क्वार्टर में गहरी नींद में थे। रास्ता साफ देखकर देवराज चौहान दबे पांव दौड़ा और आधे मिनट में ही खाली जगह पार करके बंगले के पिछवाड़े के प्रवेश द्वार पर था, जो कि अधखुला था, आज बंद नहीं किया गया था। इसे भी मीर सिंह की गैर मौजूदगी का ही हिस्सा कहा जाएगा। देवराज चौहान फौरन भीतर प्रवेश कर गया। दरवाजा वैसे ही खुला रहने दिया जितना कि पहले था। बंगले में हद से ज्यादा सावधान रहने की जरूरत थी, क्योंकि गनमैनों का कमरा और वॉच रूम भी वहां था। देवराज चौहान खास खास जगह लगे वीडियो कैमरों के प्रति सतर्क था कि वह उनके लेंस के घेरे में ना आ जाए। पिछले चार दिनों में देवराज चौहान ने गुप्त तौर पर लगा रखे वीडियो कैमरों को ढूंढ लिया था कि वह कहां कहां फिट हैं। उनसे बचते हुए दबे पांव देवराज चौहान आगे बढ़ता रहा। नीचे हॉल में भी दो गनमैन मौजूद थे, परंतु सब ठीक रहा, किसी को उसकी हरकतों की हवा नहीं लगी। और तीसरे मिनट देवराज चौहान मीर सिंह चावला के बेडरूम में था। दरवाजा भिड़ा हुआ था। भीतर प्रवेश करके देवराज चौहान ने दरवाजे को पहले की तरह भिड़ा लिया था। अगले ही पल देवराज चौहान की निगाहें पूरे बेडरूम में फिर गई। वहां कोई भी नहीं था, खाली था। अब वह तिजोरी को आराम से तलाश कर सकता था। अजीत मलिक दस बजे ही कंट्रोल रूम में जा बैठा था। वहां मौजूद दोनों को यह कहकर चलता कर दिया कि वह कुछ घंटे आराम कर लें, तब तक वह यहाँ बैठेगा। उन दोनों के जाने के बाद मलिक ने एक टीवी को मीर सिंह चावला के बेडरूम में सेट किया। स्क्रीन पर मीर सिंह का बेडरूम स्पष्ट नजर आने लगा। दूसरे टीवी से वह बंगले के अन्य हिस्सों पर नजर मारने लगा। वह बटन दबाता जाता रहा और टीवी में नजर आ रही तस्वीरें बदलती जा रही थी। दूसरे टीवी स्क्रीन पर मीर सिंह के बेडरूम का दृश्य स्थिर था। अजीत मलिक के चेहरे पर गंभीरता के भाव थे। वह जानता था कि देवराज चौहान बंगले के पीछे वाले दरवाजे से भीतर आएगा और ज़्यादा देर भी नहीं लगाएगा, क्योंकि उसके मस्तिष्क में यह बात अवश्य होगी कि मीर सिंह कभी भी लौट सकता है। जिस टीवी स्क्रीन पर वह बंगले के हिस्सों के दृश्य देख रहा था, उन पर तो देवराज चौहान नजर नहीं आया, लेकिन सवा ग्यारह के करीब टीवी स्क्रीन पर उसने मीर सिंह चावला के बेडरूम के दरवाजे को खुलते देखा। अजीत मलिक के होंठ भिंच गए। फिर उसने देवराज चौहान को भीतर प्रवेश करते और दरवाजा बंद करते देखा। मलिक की आंखों में तीव्र चमक लहरा उठी और होठों के बीच क्रूरता भरी मुस्कान आ फंसी। उसकी चमकती निगाह देवराज चौहान की हरकतों पर जा टिकी।
देवराज चौहान बिना वक्त गवाए किताबों की शेल्फ की तरफ बढ़ा। एक एक करके किताबें नीचे रखने शुरू कर दी। करीब डेढ़ सौ किताबें थी। सबको शेल्फ से नीचे उतार कर शेल्फ चेक करने लगा कि भीतर खाली जगह तो नहीं जहां तिजोरी छिपा रखी हो। लेकिन अच्छी तरह चेक करने के बाद शेल्फ के पीछे कोई खोखली जगह नहीं मिली जहां कुछ रखा गया हो। लकड़ी की शेल्फ के नीचे का चार फीट का हिस्सा अलमारी के पल्लों के रूप में नजर आ रहा था। मतलब कि किताबों की शेल्फ के नीचे छोटी सी अलमारी थी। देवराज चौहान नीचे झुका, उन पल्लों को खोलने की चेष्टा की, परंतु वे बंद थे। देवराज चौहान की निगाह की होल पर जा टिकी। होठ भिंच गए। उसके पास ऐसा कुछ भी नहीं था कि जिसे की होल में फंसाकर लॉक हटाने की चेष्टा कर पाता। देवराज चौहान उठा और उसकी तेज निगाह कमरे के जर्रे जर्रे पर दौड़ने लगी। वह कोई ऐसी चीज ढूंढ रहा था जिसे की होल में डालकर लॉक के लीवर को अपनी जगह से हटा सके। पांच मिनट की चेष्टा के पश्चात देवराज चौहान को टेबल की ड्रॉ में से नेल कटर मिला, जिसमें छोटा सा चाकू और बोतल खोलने वाला ओपनर भी था। देवराज चौहान लकड़ी के पल्लों के पास पहुंचा और की होल में नेल कटर के चाकू की नोक डालकर ताला खोलने की चेष्टा करने लगा। दो मिनट की कोशिश के पश्चात लॉक खुल गया। देवराज चौहान ने फौरन पल्ले खोले। अगले ही पल उसके होठों में कसाव आ गया। सामने ही नीले रंग की तिजोरी मौजूद थी, जो कि सिर्फ दो फीट चौड़ी और चार फीट लंबी थी। उसके नीचे पहिए लगे थे, यानी कि उसे धकेल कर कहीं भी ले जाया जा सकता था। किताबों की शेल्फ के नीचे जो छोटी अलमारी थी उसमें सिर्फ यही तिजोरी ही थी। देवराज चौहान नीचे झुका और तिजोरी का मुआयना करने लगा। उसे इस बात का एहसास भी नहीं था कि तिजोरी से वास्ता रखता ऐसा अलार्म था कि कोई तिजोरी को हाथ भी लगाता तो सारे बंगले के अलार्म की गूंज सबको सतर्क कर देती। लेकिन वह अलार्म मीर सिंह ने मलिक को कहकर बंद करवा दिया था ताकि देवराज चौहान को किसी तरह की दिक्कत न आए और मौत का खेल कुछ आगे बढ़े। देवराज चौहान तो सपने में भी नहीं सोच सकता था कि मीर सिंह के साथ वह नहीं बल्कि मीर सिंह उसके साथ खेल रहा है। तिजोरी में एक तरफ की होल था, यानी कि चाबी वाला लॉक था, और ठीक बीचों बीच जीरो से लेकर नौ नंबर तक की चक्री लगी हुई थी। यानी कि पहले चाबी से तिजोरी का ताला खोला जाए, उसके बाद नंबरों का कॉम्बिनेशन मिलाया जाए, तब जाकर तिजोरी खुल पाएगी। दिक्कत से भरा लंबा काम था। चाबी वाला लॉक अगर किसी तरह खोल भी लिया जाए तो कॉम्बिनेशन सेट करना असंभव था, और कॉम्बिनेशन का नंबर मीर सिंह के अलावा और किसी को भी मालूम नहीं होगा। जो भी हो, तिजोरी तो खोलनी है। एक रुपए की डकैती हर हाल में करके रहनी है, नहीं तो वह बात जाति के बड़े खजाने से महरूम हो जाएगा। अभी उसके पास औजार नहीं थे। औजार जगमोहन ने लाने थे। क्या मालूम वह कब आता है, कल आ सकता है या परसों भी। औज औजार आ जाने के बाद उसे फिर किसी ऐसे दिन का इंतजार करना होगा जब रात को मीर सिंह बाहर जाए और वह तिजोरी खोलने की चेष्टा करे।
बहरहाल तिजोरी उसने तलाश कर ली थी। देवराज चौहान पल्ले बंद करके उठा और तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अब उसका यहाँ रहना ठीक नहीं था। इस वक्त उसे क्वार्टर में होना चाहिए। जगमोहन औजार दे जाएगा तो उसके बाद ही तिजोरी खोलने की कोशिश करेगा। देवराज चौहान जिस रास्ते से आया था उसी रास्ते से वॉचमैनों की निगाहों से बचकर अपने क्वार्टर में पहुंचा कि ठिठक गया। वह दरवाजे के पल्ले भिड़ा कर गया था, लेकिन अब दोनों खुले थे। देवराज चौहान के होंठ भींच गए। किसने खोला दरवाजा? खुले में ज्यादा देर रुकना ठीक नहीं था। देवराज चौहान आगे बढ़ा और दरवाजे की चौखट पर जा खड़ा हुआ। सामने निगाह पड़ते ही चेहरे के भाव फौरन सामान्य हो गए। धन्नो उसकी चारपाई पर बैठी लापरवाही भरे अंदाज में दोनों पैंगे हिला रही थी। दोनों की निगाहें मिली। तुम यहाँ क्या कर रही हो? भीतर प्रवेश करते हुए देवराज चौहान ने शांत स्वर में पूछा। लो, धन्नो तुनक कर उठती हुई बोली, यह क्या बात हुई? घंटे भर से धन्नो तुम्हारा इंतजार कर रही है और तुम पूछते हो मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? तुम्हें तो कहना चाहिए था, धन्नो मेरे इंतजार में जागा मत कर, सो जाया कर। यह तो वही बात हुई, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। धन्नो कोई ऐसी वैसी नहीं है जो हर किसी का इंतजार करती फिरे। खैर छोड़ो, यह तो हुई धन्नो की बात। अब धन्नो तुमसे पूछती है कि रात के बारह के ऊपर का वक्त है और तुम कहाँ से आ रहे हो? बाहर था। धन्नो ने बाहर देखा था, लेकिन तुम तो नजर नहीं आए। अंधेरे में पेड़ के नीचे सोया पड़ा था, तुम देख नहीं पाई होंगी। देवराज चौहान ने सपाट स्वर में कहा। यह क्या बात हुई? जब इतनी बढ़िया खटिया तुम्हारे पास है तो बाहर सोने की क्या जरूरत? मैं नशे में था, मुझे नहीं मालूम कब उठकर मैं बाहर चला गया। यह घोड़े वाली का कमाल है। बापू कह रहा था कि घोड़े वाली पीकर घोड़े की सैर का मजा आता है, तुम्हें भी आया होगा, तो फिर यूं कहो ना कि घोड़े की सैर करके आ रहे हो। देवराज चौहान के होठों पर शांत मुस्कान उभरी। आगे बढ़कर वह कुर्सी पर बैठ गया। धन्नो के चेहरे पर प्यार भरे भाव आकर ठहर गए। मेरे प्यारे पाल, धन्नो की आवाज के भावों को पहचान कर देवराज चौहान को लगा मुसीबत सिर पर है। देवराज चौहान ने धन्नो को देखा। पाल जी, मेरे बापू ने तुमसे कुछ कहा? देवराज चौहान समझ गया कि धन्नो पूछना चाहती है कि बनवारी ने उससे शादी की बात की या नहीं। क्या कहा?
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ, और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।